आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। देश के साढ़े चार सौ से अधिक पिछड़े जिलों में नए प्रयोगों को बढ़ावा देने के लिए अटल सामुदायिक नवाचार केंद्र शुरू किए जाएँगे। शिशुओं को मां का दूध पिलाने के महत्व को बतलाने के लिए प्रदेश में कल से स्तनपान सप्ताह शुरू होगा। केंद्र सरकार ने फॉस्फेट और पोटाश आधारित उर्वरक उत्पादन के लिए सब्सिडी को मंजूरी दी। और प्रदेश के कई जिलों में भारी वर्षा की चेतावनी, शासन ने आपदा प्रबंधन के व्यापक इंतजाम किए। अब समाचार विस्तार से। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने नई सोच को बढ़ावा देने के लिए आज नई दिल्ली में अटल नवाचार मिशन के अंतर्गत सामुदायिक नवाचार केंद्र का शुभारंभ किया। इस पहल से नए प्रयोग करने की सोच को प्रोत्साहन मिलेगा। इस अवसर पर प्रधान ने कहा कि 2025 तक 50 खरब डॉलर की अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को हासिल करने की दिशा में अटल नवाचार मिशन की महत्वपूर्ण भूमिका होगी। उन्होंने नीति आयोग से स्थानीय स्तर पर नई सोच को बढ़ावा देने के लिए देश की सभी ग्राम पंचायतों में नवाचार केंद्र खोलने का आग्रह किया। नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार ने आकाशवाणी को बताया कि अटल सामुदायिक नवाचार केंद्र की शुरुआत कमजोर बुनियादी ढांचा वाले चार सौ चौरासी पिछड़े जिलों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए की गई है। केंद्र सरकार ने घरेलू व्यापारियों की समस्याओं के समाधान और हितों की रक्षा के लिए राष्ट्रीय व्यापारी कल्याण बोर्ड के गठन की अधिसूचना जारी कर दी है। केंद्रीय वाणिज्य उद्योग मंत्रालय ने इसके लिए गजट अधिसूचना भी प्रकाशित कर दी है। अधिसूचना के अनुसार बोर्ड में एक गैर सरकारी अध्यक्ष और पांच सदस्यों के अलावा व्यापार संघों के दस प्रतिनिधि भी शामिल होंगे। इन सभी का नामांकन केंद्र सरकार द्वारा किया जाएगा। राज्यपाल लालजी टंडन ने राजभवन को आम नागरिकों के लिए खुला रखने की व्यवस्था को यथावत जारी रखने के निर्देश दिए हैं। श्री टंडन कल राजभवन में अधिकारियों से व्यवस्थाओं संबंधी चर्चा कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि आमजन की सुविधा और सहूलियत के अनुसार व्यवस्थाएँ की जाएँ। गौरतलब है कि राजभवन आम नागरिकों के लिए 11 से 14 अगस्त तक और 16 अगस्त को सुबह 11 से रात 10 बजे तक खुला रहेगा। स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त के दिन सुबह 11 से दोपहर 2 बजे तक ही राजभवन अवलोकन की सुविधा उपलब्ध रहेगी। प्रदेश में कल से सात अगस्त तक शिशुओं को मां के दूध पिलाने के महत्व बतलाने के लिए विश्व स्तनपान सप्ताह मनाया जाएगा। सप्ताह के दौरान प्रदेश के सभी जिलों और आंगनवाड़ियों में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे। इसके अलावा रैलियों, परिचर्चा और अन्य प्रचार गतिविधियों के जरिए लोगों को मां के दूध का महत्व समझाया जाएगा। बैतूल से हमारे संवाददाता ने बताया है कि इस अवसर पर कल नगरपालिका के सभाकक्ष में मीडिया कार्यशाला का आयोजन किया गया है। खंडवा, अशोकनगर और शिवपुरी जिलों में भी कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे।
मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा है कि कौशल विकास प्रशिक्षण तभी सफल है जब प्रशिक्षित युवाओं को रोजगार मिले या युवा स्वयं का व्यवसाय स्थापित कर सके। मुख्यमंत्री श्री नाथ ने आज भोपाल में कौशल विकास एवं रोजगार प्रशिक्षण की स्थिति की समीक्षा के दौरान कहा कि कौशल प्रशिक्षण कार्यक्रम उद्योगों की जरूरतों के अनुरूप होना चाहिए। इस मौके पर उन्होंने अधिकारियों से और बेहतर कौशल प्रशिक्षण कार्यक्रम की रूपरेखा बनाने के भी निर्देश दिए। ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N देख सकते हैं। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। अब आप प्रसार भारती के आधिकारिक app news on A I R पर भी समाचार लाइव सुन सकते हैं। समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने चालू वित्त वर्ष के लिए फॉस्फेट और पोटाश वाले उर्वरकों के लिए उत्पादन आधारित सब्सिडी दर को मंजूरी दे दी है। आज नई दिल्ली में मंत्रिमंडल की बैठक के बाद सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने संवाददाताओं को ये जानकारी दी। उन्होंने बताया कि इस मद में बाईस हजार आठ सौ पचहत्तर करोड़ रुपए खर्च आने की संभावना है। श्री जावड़ेकर ने कहा कि इस निर्णय से निर्माताओं और आयातकों को उर्वरक और उसके उत्पादन के लिए कच्चे माल की आपूर्ति के लिए ठेके को अंतिम रूप देने और किसानों को उर्वरक उपलब्ध कराने में मदद मिलेगी। उच्चतम न्यायालय ने उत्तर प्रदेश सरकार से उन्नाव दुष्कर्म पीड़िता के साथ हुई सड़क दुर्घटना के बारे में स्थिति रिपोर्ट कल तक देने को कहा है। न्यायालय ने अपने सेक्रेटरी जनरल से भी रिपोर्ट मांगी है कि आखिर पीड़िता द्वारा भारत के प्रधान न्यायाधीश रंजन गोगोई को लिखे पत्र की जानकारी उन्हें क्यों नहीं दी गई। प्रधान न्यायाधीश के नेतृत्व वाली पीठ इस मामले पर कल सुनवाई करेगी। पीठ में न्यायमूर्ति न्यायाधीश दीपक गुप्ता और न्यायाधीश अनिरुद्ध बोस शामिल हैं। इस पीठ ने उन अखबारों की भी आलोचना की है जिन्होंने ये खबर छापी थी कि पीड़िता द्वारा प्रधान न्यायाधीश को पत्र लिखे जाने के बावजूद उन्होंने कोई कार्रवाई क्यों नहीं की। पत्र में पीड़िता ने परिवार के साथ साथ अपनी जान को आरोपियों से खतरा बताया था और आरोपियों के खिलाफ इस मामले में एफआईआर दर्ज करने की मांग भी की थी। पीड़िता और उसके परिवार के दो सदस्यों द्वारा लिखे गए इस पत्र की एक प्रति इलाहाबाद उच्च न्यायालय और उत्तर प्रदेश सरकार को भी भेजी गई थी। उधर सीबीआई ने उन्नाव दुष्कर्म पीड़िता की सड़क दुर्घटना मामले में भाजपा के निलंबित विधायक कुलदीप सिंह सेंगर और दस अन्य पर हत्या का मामला दर्ज किया है।
आज महान उपन्यासकार और कथा सम्राट मुंशी प्रेमचंद की जयंती है। उनका जन्म 31 जुलाई 1880 को बनारस के निकट लमही गाँव में हुआ था। उन्होंने अपनी रचनाओं में गरीबी, अभाव और शोषण के खिलाफ आवाज मुखर की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में मुंशी प्रेमचंद की रचनाओं का उल्लेख करते हुए कहा था कि उनकी कहानियाँ समाज के कड़वे सच को उजागर करती हैं और उनमें निहित संदेश आज भी प्रासंगिक हैं। भारत के बैडमिंटन खिलाड़ी के श्रीकांत ने थाईलैंड ओपन बैडमिंटन के पुरुष सिंगल्स के पहले दौर में चीन के रेन पेंग बो को हरा दिया। दूसरे दौर में उनका मुकाबला थाईलैंड के खोशित फेतप्रदाब से होगा। महिला सिंगल्स में साइना नेहवाल पहले दौर में थाईलैंड की पित्तायापोन चाईवान से खेलेंगी। मिक्स्ड डबल्स में सात्विक साईराज और अश्विनी पोनप्पा ने पहले दौर में ओलंपिक रजत पदक विजेता चान पेंग सून और गो लियू यिंग की जोड़ी पर शानदार जीत दर्ज की। अब बात मौसम की। प्रदेश में लगभग सभी स्थानों पर पिछले तीन दिन से जारी बारिश के बीच मौसम विभाग ने अगले 48 घंटों में भोपाल सहित 28 जिलों में भारी वर्षा की चेतावनी दी है। मौसम केंद्र ने भोपाल सहित प्रदेश के 28 जिलों में भारी वर्षा का अनुमान जताया है। मौसम केंद्र के वैज्ञानिकों ने बताया है कि पूर्वी मध्यप्रदेश और उसके आसपास कम दबाव का क्षेत्र बन गया है। द्रोणिका, बाड़मेर, चित्तौड़गढ़, विदिशा, पूर्वी मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा होते हुए बंगाल की खाड़ी तक पहुँच रही है। वहीं चार अगस्त को बंगाल की खाड़ी पर एक और कम दबाव का क्षेत्र बन रहा है, जिसके चलते अभी कुछ दिन और ऐसा ही मौसम रहने की उम्मीद है। राजधानी भोपाल में भी कल देर रात से लगातार बारिश का दौर जारी है। भारी वर्षा के चलते विदिशा और रायसेन जिलों के कुछ क्षेत्रों का मुख्य सड़क मार्ग से संपर्क टूट गया है। भारी वर्षा से प्रभावित होने की संभावना वाले जिलों में आपदा प्रबंधन के इंतजाम किए गए हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने आज राज्यपाल लालजी टंडन से सौजन्य मुलाकात की और उनसे राज्य की स्थिति के बारे में चर्चा की। सीबीएसई ने शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 के नतीजे घोषित कर दिए हैं। इस परीक्षा में साढ़े तीन लाख से अधिक परीक्षार्थी सफल हुए हैं। माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय में मौजूदा सत्र के लिए छात्र कल से ऑनलाइन नामांकन जमा कर सकेंगे। ऑनलाइन नामांकन जमा करने की आखिरी तारीख इकतीस अगस्त है। और उज्जैन जिले के नागदा की एक अदालत ने फिरौती और अपहरण के एक मामले में चार अभियुक्तों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर।
देश के साढ़े चार सौ से अधिक पिछड़े जिलों में नए प्रयोगों को बढ़ावा देने के लिए अटल सामुदायिक नवाचार केन्द्र शुरू किए जाएंगे। शिशुओं को मां का दूध पिलाने के महत्व को बतलाने के लिए प्रदेश में कल से स्तनपान सप्ताह शुरू होगा। केन्द्र सरकार ने फॉस्फेट और पोटाश आधारित उर्वरक उत्पादन के लिए सब्सिडी को मंजूरी दी और प्रदेश के कई जिलों में भारी वर्षा की चेतावनी, शासन ने आपदा प्रबंधन के व्यापक इंतजाम किए। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए कल सुबह सात बजकर पांच मिनट पर। नमस्कार।